तो चलिए फ्रेंड्स, आज बनाते हैं बिल्कुल ही देसी स्टाइल में पनीर के पराठे, जो बनाना बहुत ही इजी है और झटपट से बनकर के तैयार भी हो जाएँगे और किसी भी स्टाइल को पीछे छोड़ देंगे। तो चलिए अपनी वीडियो करते हैं शुरू। तो इसके लिए मैंने लिया है 250 ग्राम पनीर और उसको मैंने हाथों से ही मैश कर दिया। आप चाहें तो ग्रेट कर लीजिए। तो इसको अच्छे से महीन महीन इसको हम मथ लेंगे, ग्रेट कर लेंगे। मैंने हाथों से ही इसको मैश कर लिया था। और उसके बाद मैंने कुछ वेजिटेबल्स काटी हैं, जिसमें मैंने लहसुन, हरी मिर्च, प्याज और धनिया ले लिया है। आप इसको कितनी भी क्वांटिटी जो आपको जैसा लगता है वैसे आप इसको डाल सकते हैं। तो इसमें उसके अलावा मैंने डाला है नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, और उसमें डालेंगे हम थोड़ा सा काला नमक। थोड़ा मैंने वाइट डाला है और थोड़ा सा ही मैंने काला नमक डाला है। और साथ में अब हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे चाट मसाला और फिर हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हींग। ये पराठे बहुत टेस्टी बन करके तैयार होते हैं। और उसके बाद इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च डाली है मैंने, क्योंकि हरी मिर्च भी मैंने इसमें ऐड की थी। तो अब ये सारे मसाले और इंग्रेडिएंट डालने के बाद हम इसमें दो से तीन टेबल स्पून डालेंगे हरा धनिया, क्योंकि ये ना बाइंड करने में बहुत हेल्प करता है और उसको अच्छे से मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स, इसके साथ हम बनाएँगे साथ में बूंदी का रायता। तो इसको बनाने के लिए भी आप कुछ स्टेप्स ज़रूर फॉलो कीजिए, ये बहुत अच्छा हलवाई स्टाइल में बनकर के तैयार होता है। तो पहले हम बूंदी को कुछ पानी के अंदर भिगो लेंगे 15-20 मिनट के लिए। और अब देख लीजिए वो मैंने भिगोने के लिए रख दिया और साथ में ले लिया है दही। इसमें मैं कुछ मसाले डाल दूँगी, लाल मिर्च आप चाहें तो काली मिर्च डाल सकते हैं, थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा नमक। तो देखिए अभी मैंने इसमें थोड़ा चाट मसाला ऐड कर दिया है और इसमें मैं ब्लैक सॉल्ट ऐड करूँगी, इसका टेस्ट थोड़ा बहुत अच्छा आता है इसमें। और ये ऐड करने के बाद इसको मिक्स करके हम फ्रिज में रख देंगे और इसको बूंदी को थोड़ी देर के लिए भीगने के लिए रख देंगे। तो देखिए इस तरीके से मिक्स कर लेंगे, बिल्कुल हलवाई स्टाइल में बन करके तैयार होगा। आप इस तरीके से ज़रूर इसको बनाइएगा। और पनीर के पराठों, आलू के पराठों के साथ या किसी भी पराठों के साथ इसका कुछ अलग ही मज़ा होता है और कुछ टेस्ट ये और भी दो गुना बढ़ा देता है। तो देखिए आपको कंसिस्टेंसी जितनी थिक चाहिए उसके अकॉर्डिंग अभी आप इसको रखिए, क्योंकि बूंदी में भी हमने थोड़ा पानी डाला है। तो अब मैं इसको रख दूँगी फ्रिज में और उसके बाद आप इसकी कंसिस्टेंसी के अकॉर्डिंग थोड़ा पानी कम या ज़्यादा कर लीजिएगा। अब देखिए टाइम हो चुका है पंद्रह से बीस मिनट, तो मैंने बूंदी अब पूरी तरीके से भीग चुकी थी, मैंने डाल दी है उसको दही में और अब हम इसको अच्छे से फेंट लेंगे।
मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद अगर हमें लगे थोड़ी कंसिस्टेंसी थिक है तो हम इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर लेंगे। देखिए लग रहा है ना बिल्कुल कंसिस्टेंसी भी ज़्यादा हमें बहुत आ, कम नहीं रखनी है, पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना, थोड़ा सा पानी डालना है क्योंकि थिक कंसिस्टेंसी ही बड़ी अच्छी लगती है, बहुत ज़्यादा थिक नहीं, लेकिन हाँ जैसे आप देख पा रहे हैं इतनी कंसिस्टेंसी आप रख लीजिए। तो रायता हमारा हो चुका है तैयार। चलिए अब बनाते हैं पनीर के पराठे। उसके लिए आटा देख लीजिए, आपको ऐसा गूंदना है, बहुत ज़्यादा सख्त आटा नहीं गूंदना है, नरम आटा गूंदना है। तो इसमें से आप एक थोड़ा सा आटा निकाल लीजिए, एक लोई बना लीजिए और उसको हम बेल लेंगे। और बेलने के बाद इसमें जितनी लोई लेंगे ना आटे की, उससे आधा उसके उसके वेट या उसके हिसाब से थोड़ा हम लेंगे ये पनीर, उससे आधा, जितनी हमने आटे की लोई ली थी उससे आधा प्रपोर्शन लेंगे जो भी हमने ये बैटल तैयार किया है। और उसको हम रोटी के बीच में भर लेंगे और इस तरीके से गोल गोल घुमाते हुए हम इसको बना लेंगे। और देखिए इसमें जो एक और इम्पॉर्टेंट स्टेप है वो ये वाला स्टेप है। जब हम कोई भी पराठे बनाएं तो हाथों की हेल्प से उसको थोड़ा सा घुमा लीजिए, थोड़ा उसकी लेंथ को बढ़ा दीजिए, क्योंकि इससे ये फटने का डर बिल्कुल भी नहीं रहता। अदरवाइज पराठे ना फट जाते हैं। जो कंप्लेन रहती है ना कि पराठे बनाते वक्त बीच में से उसमें देखो इसमें प्याज भी है लेकिन फिर भी ये पराठे नहीं फटे। पहली चीज़ जो इम्पोर्टेंट है वो आटे की कंसिस्टेंसी जो गूंदते हैं हम, वो बहुत ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए, नरम आटा होना चाहिए। और साथ में जब हम इसको बेलते हैं उससे पहले हमें हाथों की हेल्प से लोई को घुमा लेना है, थोड़ा सा उसकी लेंथ को बढ़ा लेना है। तो देखिए अब हमारा तवा हो चुका है गरम, हमने डाल दिया है पराठे को सिकने के लिए। तो जैसे ही ये एक साइड से सिक जाएगा उसको पलट लेंगे और यहाँ पर आप घी या ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से हम लगा लेंगे तो बड़ा ही टेस्टी टेस्टी हमारा जो लंच है या नाश्ता है, जब भी आप बनाना चाहें आप बना सकते हैं ब्रेकफास्ट में, लंच में। तो ये बच्चों के टिफ़िन के लिए तो कुछ मतलब बिल्कुल भी लंच में आपको वापस लंच में नहीं आएगा पराठा, या बच्चे लंच छोड़ करके आ जाते हैं तो वो पूरा finish करके आएंगे। ये बहुत ही टेस्टी delicious बनता है। तो देखिए पराठा हो चुका है हमारा रेडी और अब मैं इसको सर्व करके दिखाती हूँ दही के साथ, जो कि हमने दही में बूंदी डाल करके उसका रायता बना लिया है और वो बहुत यम्मी बना है। इसकी कंसिस्टेंसी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, बट क्योंकि जो हलवाई बनाते हैं ना वो थोड़ा थिक बनाते हैं और बहुत टेस्टी नाश्ता बन करके तैयार है। सब, सभी बच्चे उंगलियां चाट चाट करके इसको finish कर देंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे like, subscribe, share and comment करना मत भूलिएगा। Thank you, thanks for watching.